salman khan के घर के बाहर हुई फायरिंग के मामले में मुंबई क्राइम ब्रांच ने कुल चार आरोपियों को गिरफ्तार किया था और उन्हीं गिरफ्तार आरोपियों में से एक था अनुज थापन, जिसे उसके एक साथी के साथ में पंजाब से गिरफ्तार किया गया था। हाल ही में उसे गिरफ्तारी के बाद में मुंबई क्राइम ब्रांच मुंबई लेकर आई थी और इस वक्त तो क्राइम ब्रांच की कस्टडी में था। लेकिन इस मामले में नया मोड़ आ गया है क्योंकि अनुज थापन ने दोपहर को लगभग 11 से 12 बजे के दरमियान मुंबई क्राइम ब्रांच की कस्टडी में ही आत्महत्या कर ली। जो जानकारी निकल कर सामने आ रही है उसके मुताबिक दरअसल जो बिछौना यानी कि दरी मिली हुई थी उसे सोने के लिए, उसी दरी की धागे को उसने निकाल कर एक रस्सी बनाई, उसके बाद में बाथरूम में जाकर खुद को हैंग कर लिया और उसे जब तक मुंबई के जीटी अस्पताल में लाया गया, यहाँ पर डॉक्टर्स की टीम ने उसे चेक, उसका चेकअप किया और चेकअप करने के बाद में उसे डेड डिक्लेयर कर दिया। फिलहाल अंदर की भी तस्वीर आपको दिखाते हैं। अंदर आप देखिए जीटी हॉस्पिटल के एंट्रेंस पर बड़ी संख्या में मुंबई क्राइम ब्रांच और, अ, मुंबई पुलिस के जवान आपको नजर आएंगे। फिलहाल इस घटना के बाद में मुंबई पुलिस भी बेहद सकते में है क्योंकि इस तरह की घटना की बिल्कुल उम्मीद नहीं जताई जा रही थी। अभी भी क्राइम ब्रांच की कस्टडी में ही था आरोपी, लगातार उससे पूछताछ कर रही थी। फिलहाल अनुज थापन ने आत्महत्या क्यों की उसको लेकर भी बहुत सारे सवाल उठा, उठ रहे हैं। मुंबई क्राइम ब्रांच को भी इस बात का जवाब आने वाले दिनों में देना पड़ेगा। फिलहाल इस पूरे मामले में जो है अनुज थापन की मौत हो गई है और मुंबई पुलिस ने इसकी पुष्टि भी की है। कैमरा पर्सन साई दत्त के साथ राजीव सिंह, TV9।